नमस्कार दोस्तों, kadianscooking में आपका स्वागत है। अगर आपको भी मीठा खाना बहुत ही पसंद है तो ये वाली रेसिपी आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। ये है गुलगुले और इसे मैं आज चीनी से बनाने वाली हूँ और इसे आप बना करके बाहर रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो मैंने एक ही कटोरी से सभी चीज़ों को मेजर किया है। दो कटोरी मैंने गेहूं का आटा छान करके ले लिया है, एक कटोरी मैंने चीनी ली है और एक कटोरी अभी मैंने पानी भी ले लिया है। तो चीनी को मैंने एक बर्तन में डाल दिया है और पानी भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसे गर्म करके चीनी को मेल्ट होने तक अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो हमें इसकी चाशनी तैयार नहीं करनी है, बस चीनी मेल्ट हो जाए तब तक हम इसे मिक्स कर लेना है। तो चीनी हो चुकी है मेल्ट, अभी गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है बंद। और ये गेहूं का आटा है और इसके अंदर मैंने एक चम्मच डाल दिया है हरी इलायची का पाउडर। अगर आप चाहें तो आप इसमें सौंफ भी डाल सकते हैं, कोई भी एक फ्लेवर आप इसमें डाल सकते हैं। हरी इलायची का पाउडर मैंने डाल दिया है और जो चीनी मैंने पानी में मिक्स कर लिया था वो मैंने इसमें अभी डाल दिया है। तो अभी इसमें पानी और लगेगा, लेकिन वो हम बाद में डाल लेंगे, पहले ये मीठा इसमें हम डाल देते हैं। तो अभी ये मैंने पूरा डाल दिया है। आप चीनी की जगह पे गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। जो पारंपरिक तरीका होता है वो गुड़ से बनाने का होता है, लेकिन अगर गुड़ घर पे ना हो तो चीनी से भी हम इसे बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे एक कटोरी पानी और ले रही हूँ, लेकिन ये पूरा यूज़ नहीं होगा, तो हमें बस थोड़ा-थोड़ा डालना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये घोल थोड़ा सा गाढ़ा रहता है, जैसे हम पूड़े वगैरह बनाते हैं उसका घोल थोड़ा सा पतला रहता है, लेकिन गुलगुले का जो घोल बैटर होता है वो थोड़ा सा गाढ़ा ही तैयार होता है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और अच्छे से मिक्स कर लें। और इसमें मैंने बिल्कुल भी बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया है। इसे हम, इस बैटर को हम तैयार करके एक घंटे के लिए छोड़ देंगे और उसमें ये अच्छे से तैयार हो जाएगा। और अगर आप इंस्टेंटली ही बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा ज़रूर से डाल लें, आधी छोटी चम्मच के करीब। तो ये देखिए, ये बैटर इस तरीके से तैयार हो जाएगा। तो ये इतना गाढ़ा रहना चाहिए। तो लगभग एक चौथाई कटोरी पानी इसमें बच गया है। तो दो कटोरी के लिए लगभग एक कटोरी पूरा पानी हमने यूज़ किया और तीन चौथाई कटोरी मैंने दूसरा वाला यूज़ किया है। एक घंटा छोड़ने के बाद में अभी आप देख सकते हैं इसमें अपने आप ही इस तरीके से जालियाँ बनने लग जाएंगी। तो, तो हमारे गुलगुले भी बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, नरम बनेंगे।
तो चलिए अब ये तैयार है बैटर। अब मैं तेल को गरम कर लेती हूँ। तेल जब अच्छा गरम हो जाएगा तब हम इस बैटर को डालेंगे। अगर आप गुड़ के gulgule बना रहे हैं तो ये हाथों पे बैटर चिपकता है, तो आपको पास में एक कटोरी में पानी रख लेना है और थोड़ा सा हाथों को गीला करने के बाद में इस बैटर को लेकर के आप कढ़ाई में डाल लें। लेकिन चीनी से जब हम बनाते हैं तो ये इतना चिपकता नहीं है हाथों में, इजीली ये बैटर ये देखिए इस तरीके से गिर जाता है। तो जैसे हम पकौड़े बनाते हैं इसी तरीके से इस बैटर को हमें तेल में छोड़ देना है। अब गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर लिया है, ना तो हमें लो रखना है और ना ही हाई फ्लेम पे हमें इन्हें बनाना है। मीडियम हीट पे हम इन्हें बनाएंगे। तो ये देखिए हल्के जब ये ब्राउन होने लग जाएंगे तो इनके साइड को हम पलट देंगे। जब हम गुड़ के gulgule बनाते हैं तो वो थोड़े से डार्क ज़्यादा होते हैं, क्योंकि गुड़ का कलर भी डार्क है तो इसीलिए। और ये दोनों साइड से अच्छे से ब्राउन हो जाएंगे तब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही आसान वाली रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये देखिए कितने नरम नरम गोल गोल gulgule तैयार हो चुके हैं। तो इसी तरीके से दूसरा बैच भी मैं डाल रही हूँ। तो ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और जैसे ही हम इस बैटर को डाल रहे हैं तो आप देख सकते हैं कितने झाग से इसमें तेल के ऊपर आ गए हैं। और जब ये अच्छे सिकने लगेंगे तो ये झाग भी कम होते जाएंगे। और ये देखिए इनके साइड्स को अच्छे से उलट पलट करके हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और दोनों साइड से जब ये अच्छे कलर के आ जाएं तब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो अगर आप इंस्टेंटली ही बनाना चाहते हैं तो आपको इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डाल देना है, या फिर आप इस बैटर को थोड़ा सा रेस्ट करने दें, लगभग एक घंटा आप ढक करके छोड़ दें और बाद में आप ये gulgule बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो ये अभी आप देख सकते हैं ये अच्छे से सिक चुके हैं, तो इनको मैं अभी निकाल रही हूँ। तो थोड़ा सा आपको ये चम्मच साइड में रख लेना है ताकि एक्स्ट्रा ऑयल सारा इसी में झड़ जाए और फिर हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे gulgule अभी तैयार कर लिए हैं और ये कितने फूले फूले बने हैं, कितने टेस्टी लग रहे हैं। तो ये रेसिपी आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से बनती है और इसे आप बना करके चार से पाँच दिन बाहर रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं। इसमें इलायची का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आता है, आप चाहें तो सौंफ भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ताकि वो भी इस आसान रेसिपी को घर पे ट्राई कर सकें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सभी अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you for watching, stay connected.